हाँ लेकिन ये कह सकते हैं कि इसके कंपैरेटिवली रिकंस्ट्रक्शन बहुत ही आसान है, जैसे आपने करा भी, ये क्वेश्चंस फटाफट हो रहे थे। लेकिन रिकंस्ट्रक्शन का एक ये सवाल आ गया था जर्नल एंट्री, हमें जर्नल से नहीं देखना, पूछा क्या है वो देखते हैं। चलिए देखते हैं कितने बच्चे समझ पाते हैं। कहता है S limited taken over R limited, यानी सर एस लिमिटेड है और एक आर लिमिटेड है, ठीक है। एस लिमिटेड ने इसको खरीदा, तो आप पहले ना सबसे पहले तो ये तय कर लें कि ये बायर है, ये सेलर है, ये बिकाऊ कंपनी है और ये खरीदार है। क्या कह रहा है एस लिमिटेड, अच्छा taken over by, taken over by, अरे कहां चला गया, अगर अंडू नहीं होता तो क्या होता। ये भाई साहब सेलर है और ये बायर है, ठीक है। दो कंपनी की कहानी। कहता है एस लिमिटेड, एस लिमिटेड का मतलब seller company has 9% debenture 100 rupees each, इसके पास 9% डिबेंचर है 100 रुपीस ईच वाले। फेस वैल्यू जिसका बनता है बाईस लाख पचास हजार रुपीस, बाईस लाख पचास हजार। तो मैं आपसे जानना चाहता हूं नंबर कितने होंगे, टेस्ट कर रहा हूं नॉलेज को। तो बाईस लाख पचास हजार डिवाइडेड बाय सौ, यानी इसके नंबर होंगे बाईस सौ, बाईस हजार पांच सौ। Nine percent debenture holder of S limited are discharge by R limited. इसका कहने का मतलब है भैया इसके डिबेंचर को ये जो बायर है डिस्चार्ज का मतलब पेमेंट करने की कोशिश कर रहा है। कौन करने की कोशिश कर रहा है पेमेंट? आर लिमिटेड बोलता है भाई तेरे डिबेंचर जो भी दिख रहे हैं ना ये नाइन परसेंट डिबेंचर वगैरह, वो मैं पैसे दूंगा, अभी डिस्चार्ज करूंगा। कहता है issue such number of fifteen percent debenture. कहता है चिंता मत कर, तेरी कंपनी के डिबेंचर हल्के डिबेंचर है नौ परसेंट वाला, मैं सोच रहा हूं कि मैं तुझे दे दूं पंद्रह परसेंट वाला डिबेंचर। हल्का डिबेंचर मैंने इसलिए बोला क्योंकि उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है, ऑब्वियस सी बात है, तो वो बेकार ही डिबेंचर लगेगा आपको, दो रेट दे तो। तो बोला गया कि मैं तुझे करूंगा इशू सच नंबर, सच नंबर पे थोड़ा सा हाईलाइट कर दें, सच नंबर, ठीक है। बोला नंबर नहीं बताएंगे हम आपको कितने देंगे, आपको देंगे पंद्रह percent debenture hundred rupees each, also to be maintain same amount of interest. मतलब भाई मेरा डिबेंचर महंगा जरूर दिख रहा है तेरे को, लेकिन जितने ब्याज की कमाई तेरी पहले हुआ करती थी उतने ब्याज की कमाई तेरी अब भी रहेगी, बस रेट बदल जाएगा। तो ऐसे सिचुएशन में आपको नंबर ऑफ डिबेंचर निकाल के बताना है, calculate the number of debenture. अब देखो सिंपल सी बात है, एक एग्जांपल लेता हूं तो आपको समझ में आएगा क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। क्वेश्चन कह रहा चाह रहा है, मान लेते हैं दस परसेंट आपके पास लोन आपको देना है, दस परसेंट डिबेंचर कह दिया, दस परसेंट मान लो सपोज करो डिबेंचर आपके हजार रुपए के हैं, ठीक है। अब हजार, कितना ब्याज मिलेगा बताओ? सौ रुपए। मैंने बोला कि आपको बीस परसेंट मैं डिबेंचर दूंगा और आपका ब्याज सौ रुपए ही होना चाहिए, तो बताओ कितने डिबेंचर खरीदोगे? सवाल समझो, मेरा दस परसेंट डिबेंचर पहले से था, आपको ब्याज की कमाई कितनी थी? मैंने कहा मैं आपको बीस परसेंट डिबेंचर सौ वाले ही दूंगा और आपका ब्याज भी सौ ही रुपए बन जाए, तो ऐसे कितने डिबेंचर खरीदोगे? यानी पांच सौ रुपए का। आप समझ रहे हो क्वेश्चन में क्या पूछ रहा हूं? क्वेश्चन समझ में आएगा तो ये वाला क्वेश्चन समझ में आएगा। समझ में आया? मैंने क्या कहा कि भैया तुम्हें पहले वाले जितना ही ब्याज मिलेगा तो ऐसा कम डिबेंचर खरीदोगे ना आप, तो आप यानी आपको डिबेंचर कम, यानी वेरी सिंपल, पहले हजार रुपए पे आपको ये मिलता था तो अब पांच सौ रुपए का यानी बीस रुपए वाला खरीदोगे तो यानी पांच डिबेंचर हो जाएंगे आपके, यानी आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा और नंबर ऑफ डिबेंचर घटा, सेम इंटरेस्ट मेंटेन करने के लिए। तो आपने यहां पे पता है कैसे निकाला ये समझना आपने। वैसे देखो मैं एग्जांपल वो लेता हूं जो आपको मुझे वानी पता चल जाए, उसी को गणित के रूप में देख लेते हैं। भैया हमारा डिबेंचर कितना होना चाहिए? सौ। डिबेंचर कितना होना चाहिए? सौ रुपए। अब सौ और हजार के चक्कर में फंस मत जाना, इसलिए मैं थोड़ा सा एक काम करता हूं, ये इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट कितना होना चाहिए? सौ। और आपको कितने परसेंट इंटरेस्ट सौ रुपए जो मिलेगा वो कितने परसेंटेज पे मिलेगा? बीस परसेंट पे, यानी बीस परसेंट इक्वल टू सौ रुपए, यही मैं बोल रहा हूं। और आपको चाहिए कितना साहब? सौ रुपए का बराबर का वैल्यू चाहिए। मेरे ख्याल सौ सौ में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हो जाएगा, मैं ऐसा एग्जांपल लेता हूं जो सौ सौ हट जाए। अरे क्वेश्चन ही हट गया, चलो इसको दूसरे तरीके से हटाते हैं फिर।
एग्जाम्पल देखना, बारह परसेंट डिबेंचर एक हजार है एट द रेट हंड्रेड ईच। कौन बच्चा मुझे इंटरेस्ट निकाल के बताएगा? देखते हैं कितने बच्चे पढ़ रहे हैं। डिबेंचर सुबह भी हो रहा है, इंटरेस्ट भी निकालना सिखाया है। इंटरेस्ट बताओ क्या निकलेगा? सब ऐसे सोच रहे हैं नया चैप्टर करवा दिया। भाई बारह हजार है भैया, सिंपल सी बात है, दस एक हजार इंटू में सौ, एक लाख, एक लाख पे बारह परसेंट। अब मैंने कहा कि आपको मैं चौबीस परसेंट, अरे ये बच्चे ट्राई करते रहते हैं कि इससे होता क्या है हैंड रेज से। आप एक बार कमेंट में डाल दीजिए, सबने बता दिया बारह हजार इंटरेस्ट। अब मैंने कहा कि आपको चौबीस परसेंट ब्याज हो और चौबीस परसेंट ब्याज वाले आपको डिबेंचर देंगे हम, क्या देंगे? लेकिन आपका इंटरेस्ट ना जितना पहले था उतना ही मिलेगा, यानी आपका अभी भी जो इंटरेस्ट होगा ना वो बारह हजार ही रहेगा। तो आपको बताना है कि कितने डिबेंचर खरीदो जो कि आपका बारह हजार ही इंटरेस्ट बन जाए। पांच सौ यानी छह हजार डिबेंचर खरीद लेंगे, पांच सौ खरीदते हैं तो पचास हजार, और पचास हजार पे चौबीस परसेंट फिर से क्या बन जाएगा? बारह हजार। यानी आपने कहा सर पांच सौ डिबेंचर खरीद लो, सौ रुपए का एक डिबेंचर और बनता है आपका पचास हजार, इस पे चौबीस परसेंट जब आप निकालोगे तो इक्वल टू कितने बनेंगे? ये तो ऐसा क्वेश्चन मैंने पूछा कि आपने देखते ही झट से जवाब दे दिया, लेकिन यहां पे ये कहानी नहीं है ना, देखते ही नहीं आएगा। इसको मैथमेटिकल फॉर्म में कैसे किया गया वो समझिए। मैथमेटिकल फॉर्म में किया गया कि भैया बारह हजार रुपए का ब्याज था, बारह हजार का ब्याज था और ये था इक्वल टू कितने परसेंट हमारा, मतलब पहले बारह हजार ब्याज था, अब ये बारह हजार ब्याज कह रहा हूं कि अब इसके हिसाब से मिलेगा, तो ये चौबीस परसेंट होगा, दैट इज जीरो पॉइंट टू फोर। और आपको एंटायर फेस वैल्यू पता चल जाए, अगर मैं बोल दूं कि पचास हजार रुपए का डिबेंचर होगा तो नंबर तो निकाल ही लोगे आप सौ से डिवाइड करके। मैंने कहा डिबेंचर का वैल्यू था सौ, यानी सौ रुपए पे पॉइंट टू फाइव करा तो आप देखोगे यहां पे वैल्यू निकल के आएगा। करके देखिए आप, क्या यही आ रहा है? ज्यादा आ गया?
अच्छा हाँ नहीं, पॉइंट लगाने के बाद ज्यादा हो गया ना, चौबीस करते हैं, मतलब परसेंटेज को। अब ये एक बात और देखिए, एक बात ध्यान दीजिए, चलिए कर दीजिए, अभी कर दीजिए, चलिए अब आ गया, ठीक है, पचास हजार। अब पचास हजार है तो इसका मतलब सर पचास हजार डिवाइडेड बाय डिविजुअल बाय सौ करोगे तो आप मुझे बता पाओगे नंबर ऑफ डिबेंचर कितने हैं। समझ में आई कहानी? ऐसे ही मैथमेटिकल फॉर्म में कर सकते हैं। सेम सवाल ये कहता है कि भैया पहले तुम्हारे पास ये डिबेंचर थे जिसके ऊपर आपको ये था, तो आपको निकालना पड़ेगा पहला पॉइंट क्या, इसके ऊपर इंटरेस्ट कितना कमाते थे, तो दो लाख पच्चीस हजार पे नौ परसेंट कितना बनता है, दो लाख पच्चीस हजार रुपए पे, नहीं दो नहीं बाईस लाख पचास हजार पे नौ परसेंट, दो लाख सर इतना ब्याज पहले आप कमाया करते थे, नाउ आपको पंद्रह परसेंट डिबेंचर दिया जाएगा और बोलते हैं ब्याज उतना ही रहेगा। कहां बोल रहा है सर ये? कहता है सच नंबर फिफ्टीन परसेंट, लास्ट में कहता है maintain the same amount of interest. इसका मतलब जो पहले ब्याज था वो ही अभी मिलेगा आपको। तो वेरी सिंपल बात भैया, ब्याज आपके तो दो लाख यही रहेंगे, लेकिन रेट क्या हो जाएगा पंद्रह, डिबेंचर कितने का था सौ, मतलब रेट को फ्लिक कर दिया तो ओवरऑल अमाउंट आ जाता है। जब हम रेट को रिवर्स कर देते हैं तो अमाउंट आ जाता है। क्या आया अमाउंट निकल, तेरह लाख पचास हजार, ये आ गया रुपीस। उसने बोला भैया रुपीस मत बताइए प्लीज, मुझे नंबर बता दीजिए। तो नंबर क्या आ जाएगा, सौ से डिवाइड कर देंगे तो तेरह हजार पांच सौ नंबर आ गए। ये क्वेश्चंस पूछा गया था आपका पिछले साल आ, प्रोग्राम में ही पूछा गया था आई थिंक। रिकंस्ट्रक्शन में एक पॉइंट डाल दिया था, एक नंबर का एक पॉइंट उसमें, क्योंकि पेपर ऐसा आया था दस पॉइंट था, दस नंबर का था, एक पॉइंट एक नंबर का ही होगा। पहले देखो ये समझ में आया, बहुत सिंपल सी बात कही गई है, इसको आप समझेंगे। मैंने पूरा एग्जाम्पल लेके समझाया, ऐसी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये मैंने अपने एग्जाम्पल लिए, क्लियर है सर? बीस पच्चीस सौ कैसे आया, बीस पच्चीस सौ कैसे आया देखिए, मैंने बताया था अभी बाईस लाख पचास हजार पे गुणा में नौ बटे सौ, इसको सॉल्व करेंगे तो आपका वैल्यू यही निकल के आएगा ब्याज। क्लियर?
हाँ जी भाई साहब क्लियर है? बच्चे कह रहे हैं वंडरफुल क्वेश्चन। ठीक है, एक बार और रिपीट, आप एक बार देखिएगा। अब मैं एक बार कंक्लूड कर दूं इसको। जब ऐसा सवाल हो जहां पे आपको एक कंपनी का डिबेंचर गिवन हो और डिबेंचर के साथ उसका इंटरेस्ट रेट गिवन हो, इंटरेस्ट, और दूसरी कंपनी कहता है कि मैं आपको इंटरेस्ट का रेट बढ़ाऊंगा लेकिन इंटरेस्ट सेम ही रहेगा, तो नंबर ऑफ डिबेंचर निकालिए। तो उस केस में क्या करेंगे, जो पुरानी कंपनी का इंटरेस्ट था वही ले लेंगे और डिवाइडेड बाय कर देंगे नई कंपनी का इंटरेस्ट रेट और इनटू में हंड्रेड, तो आ क्या जाएगा हमारा ओवरऑल अमाउंट ऑफ डिबेंचर जो नई कंपनी के अंदर मिलने वाला है, और उसको फेस वैल्यू से डिवाइड कर देंगे तो क्या आ जाएगा नंबर ऑफ, यहां क्या निकाला था अमाउंट ऑफ डिबेंचर, ये रुपीस आया था, उसको मैंने किससे डिवाइड कर दिया, सौ रुपए का एक था, यहां कह रहा था ना कहां गया सौ रुपए का एक, सौ से दस रुपए का कहता तो वो अलग आ जाता, ठीक है।